Twitter blue tick के लिए 1600 नहीं बल्कि देने होंगे इतने रुपये, Elon Musk ने किया इशारा। Twitter पर blue tick के लिए कितना चार्ज लगेगा, ये सवाल सभी लोगों के मन में घूम रहा है। अब इसके बारे में खुद कंपनी के मालिक Elon Musk ने हिंट किया है। Elon Musk ने बताया है कि Twitter पर blue tick के लिए 1600 रुपये नहीं बल्कि आठ डॉलर लगभग 650 रुपये लगेंगे। Elon Musk ने Twitter को खरीद लिया है। अब इससे पैसे कमाने के लिए वो नए नए तरीकों को खोज रहे हैं। एक report के अनुसार Twitter पर blue tick के लिए Elon Musk 19.99 डॉलर या 1600 रुपये चार्ज करेंगे। लेकिन अब इसको लेकर एक नई जानकारी आई है। ये जानकारी खुद मस्क ने ही दी है। Elon Musk ने बताया है कि Twitter पर blue tick के लिए 1600 रुपये नहीं बल्कि आठ डॉलर लगभग 650 रुपये लगेंगे। ये रिप्लाई उन्होंने एक ट्वीट के जरिए किया है। लेखक Stephen King ने अपने ट्वीट में कहा था कि blue tick के लिए 1600 रुपये ये बकवास है, बल्कि उन लोगों को मुझे पे करना चाहिए। इसके रिप्लाई में Elon Musk ने लिखा, हमें किसी तरह बिलों का भुगतान करना होगा। Twitter पूरी तरह से विज्ञापनदाताओं पर भरोसा नहीं कर सकता। आठ डॉलर के बारे में क्या ख्याल है? यानी blue tick के लिए कंपनी चार्ज करने की तैयारी में लगी हुई है, लेकिन कीमत थोड़ी कम हो सकती है। हालांकि अभी इस पर ज्यादा जानकारी के लिए हमें इंतजार करना होगा। पिछली report में बताया गया था कि कंपनी blue tick जारी रखने के लिए चार्ज लेगी। इसके लिए पहले से blue tick होल्डर को Twitter ब्लू का सब्सक्रिप्शन लेना होगा। इसके लिए उन्हें 90 दिन का समय दिया जाएगा। अगर तय समय सीमा में उन्होंने Twitter ब्लू का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया तो उनके अकाउंट से blue tick हटा दिया जाएगा। Twitter blue subscription के लिए संभावित कीमत एक हज़ार छह सौ रुपये बताई गई। हालांकि मस्क के ट्वीट से साफ है कंपनी इसको दूसरे तरह से प्लान कर रही है। यानी ब्लू सब्सक्रिप्शन के लिए चार्ज तो लिया जाएगा, लेकिन उसके लिए यूजर को आठ डॉलर तक खर्च करने पड़ सकते हैं। मस्क के इस ट्वीट से ये साफ नहीं है कि ये चार्ज Twitter ब्लू के लिए भी है या नहीं। आने वाले समय में इसको लेकर और जानकारी सामने आ सकती है। भारत में इसका सब्सक्रिप्शन चार्ज अमेरिका से कम रह सकता है। फिलहाल इसके लिए हमें ज्यादा जानकारी सामने आने का इंतजार करना होगा।